Hello friends, welcome back to my channel the taste of India. फिर से आ गई हूँ मैं आपके लिए एक नई रेसिपी लेके। तो फ्रेंड्स, मैं आज आपको chawal ki kheer बनाना सिखाऊंगी। दो लीटर मैंने दूध लिया है खीर बनाने के लिए। फिर मैंने सामग्री तैयार कर ली है। एक छोटा बाउल मैंने काजू लिए हैं, एक छोटा बाउल किशमिश, कुछ रेशे मैंने केसर के लिए हैं, बारीक पिसी इलायची ली है, एक कप चीनी और एक कप से थोड़ा कम मैंने चावल लिए हैं। फिर मैंने गैस की फ्लेम ऑन करके मैंने दूध को उबलने के लिए रख दिया है। मीडियम फ्लेम पे मैंने इसे उबाला है। इस प्रकार से मैंने अच्छे से चम्मच से हिलाते हुए उबाला है ताकि दूध पेंदे पे चिपके नहीं और आराम से उबल जाए। जब तक दूध उबलता है मैंने चावल को धो लिए हैं। एक बाउल में मैंने चावल डाले हैं और मैंने साफ़ पानी से उसे अच्छे से हाथ से धो लिए हैं और फिर मैंने पानी को निकाल दिया है। दो बार इस प्रकार से मैंने चावल को अच्छे से धो के तैयार कर लिया है। फ्रेंड्स, मैंने चावल को पहले से धो के नहीं रखा था तो मैंने बाद में धोया है, पहले से धो के नहीं रखना है। फिर इस प्रकार से दूध में अच्छे से उबाल आने लगी है तो मैंने अच्छे से दूध को उबलने दिया है, मीडियम फ्लेम पे उबलने दिया है। फिर मैंने सारे चावल उसके अंदर डाल दिए हैं ताकि चावल भी धीरे-धीरे पकने लग जाए। इस प्रकार से खीर बनाओगे तो बहुत ही अच्छी बनेगी फ्रेंड्स। अच्छे से मैंने चावल को उबलने दिया है। देखिए फ्रेंड्स, अब चावल धीरे-धीरे उबलने लगे हैं। फिर मैंने इसके अंदर काजू भी डाल दिए हैं। मैंने काजू को धो लिया था तो धो के मैंने काजू भी डाल दिए हैं ताकि ये भी पक जाए और थोड़ा सॉफ्ट हो जाए। फ्रेंड्स, आप चाहे तो इसमें चिरौंजी भी डाल सकते हैं, मुझे पसंद नहीं है तो मैंने नहीं डाली है। आपको अगर पसंद हो तो आप ज़रूर डालिएगा। फिर इस प्रकार से मैंने हिलाते हुए खीर को अच्छे से पकाया है। धीमी फ्लेम पे पकाया है फ्रेंड्स, अच्छे से उबाल आने दिया है। इस प्रकार से हिलाते हिलाते मैंने अच्छे से पका लिया। फ्लेम मैंने लो और मीडियम पे ही पकाया है। फिर मैंने किशमिश भी इसके अंदर धो के डाल दी है।
ताकि किशमिश भी अच्छे से फूल जाए। इस प्रकार से किशमिश को डालने के बाद में मैंने अच्छे से पका लिया है। अब चावल अच्छे से उबल चुके हैं, अच्छे से खीर बन चुकी है तो मैंने गैस की फ्लेम ऑफ कर दी है और इसे 10 मिनट ठंडा होने के लिए रख दिया है। 10 मिनट बाद मैंने इसके अंदर एक कप चीनी डाली है। फ्रेंड्स, आप अपने टेस्ट के अनुसार कम या ज़्यादा रख सकते हैं। फिर मैंने पीसी हुई इलायची भी इसके अंदर डाल दी है और अच्छे से हिला लिया है ताकि चीनी अच्छे से घुल जाए। फिर मैंने केसर भी इसमें डाल दिया है ताकि इसका अच्छा कलर आए। फ्रेंड्स, आप एक बार अपने घर पे इसे ज़रूर बना के देखिएगा। गाढ़ी गाढ़ी खीर बन के अच्छे से तैयार है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और एक बार आप बना के अपने घर पे खाइएगा और अपनी फैमिली को खिलाइएगा। Thank you so much दोस्तों, और मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।